तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel pharma MCQ पे। दोस्तों UPNHM pharmacist का जो एग्ज़ाम <coughs> अट्ठाईस और उनतीस दिसंबर को हुआ था, लैब टेक्नीशियन और स्टाफ नर्स का जो अठारह और बीस जनवरी को हुआ था, उससे रिलेटेड एक महत्वपूर्ण अपडेट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे महत्वपूर्ण बात कि हम लोग कट ऑफ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, क्या रहने वाली है कट ऑफ UPNHM pharmacist की और रिजल्ट से रिलेटेड मैं आप लोगों को अपडेट दे चुका हूं। देखिए मैं वही अपडेट देता हूं जो रियल होती है, ठीक है, जिसका मेरे पास कुछ ना कुछ होता है। मैं वो अपडेट नहीं देता हूं जिसका मेरे पास कुछ ना हो, ठीक है। पता चला <clears throat> मैंने बहुत से यूट्यूब के थंबनेल को देखा है, हालांकि किसी भी चैनल का नाम नहीं लेना चाहिए और ना ही मैं ले रहा हूँ, ठीक है। मैंने बहुत से यूट्यूब चैनल के थंबनेल्स को देखा है, तो आ गया रिजल्ट, देख लो अपने मार्क्स। क्या मतलब क्या है भाई, अगर आप लोगों के पास थोड़ी से भी, थोड़ा सा भी टाइम है तो आप लोग UPNHM की ऑफिशियल साइट को चेक कीजिए। मेरे वीडियो की प्रत्येक कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको UPNHM के ऑफिशियल साइट की लिंक मिल जाएगी, आप लोग वहां से चेक कीजिए, आप लोगों को सारी जानकारी मिलेगी, ठीक है। रिजल्ट और उससे रिलेटेड मैं एक वीडियो भी आप लोगों को बना दूंगा कि आप लोगों को कैसे चेक करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं, जैसे ही हम UPNHM result 2023 Google पर सर्च करते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ पर एग्ज़ाम डेट आप लोग देख सकते हैं, ये इस वाली साइट पे आरोग्य आरोग्य भारती दो हज़ार इक्कीस डॉट इन, ठीक है। एग्ज़ाम सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस को कंडक्ट हुआ था, तो इस सिंपली इस पर हमें क्लिक करना है, ठीक है। और जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो मेरा नेटवर्क स्लो है फ्रेंड्स, उसकी वजह से कुछ डिले हो सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर साइट ओपन हो चुकी है और मैं आप लोगों को बताता हूँ इसे थोड़ा पढ़ के, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय मिशन ने एएनएम लैब टेक्नीशियन फार्मासिस्ट सत्रह हज़ार प्लस रिक्तियों को जारी किया। उम्मीदवार ने इस भर्ती के लिए सत्ताईस नवंबर से ग्यारह दिसंबर दो हज़ार बाईस तक अपनी योग्यता के आवेदन किए और ऑनलाइन आवेदन समाप्त होने के बाद सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को लिखित परीक्षा का प्रयास किया। एक सप्ताह की परीक्षा के बाद UPNHM उत्तर कुंजी दो हज़ार तेईस जारी की गई और आप सभी उत्तरों की जांच कर सकते हैं। इसके अलावा आवेदक छः जनवरी दो हज़ार तेईस तक आपत्तियां दर्ज कर सकते हैं। ये सभी है, ठीक है। एक बार उत्तर कुंजी प्रक्रिया पूरी होने के बाद परिणाम दो हज़ार तेईस प्राप्त कर सकेंगे। यदि आप अच्छे अंक प्राप्त करते हैं तो आपको अगले चरण के लिए चुना जाएगा, जो कि दस्तावेज सत्यापन है। सुनिश्चित करें कि आपने भर्ती परीक्षा को पास करने के लिए न्यून परीक्षा में न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए हों, ठीक है। तो ये सभी हैं। तो मैं आप लोगों को जो है सिंपली यहाँ पर बता देता हूँ कट ऑफ के बारे में, ठीक है, क्या कट ऑफ रहने वाली है। और एनएचएम की अगर जो है <clears throat> cut off की अगर हम लोग बात करें तो मैं आप लोगों को सीधे कट ऑफ पर ले चलता हूँ, ठीक है। ये जो है अनुमानित कट ऑफ है, ठीक है। और मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ, आप लोग देख सकते हैं <clears throat> UPNHM cut off marks दो हज़ार तेईस, ठीक है।
साइट सही है, ठीक है, मैंने भी इस पर चेक किया है, ज़्यादातर जानकारी सही होती है, तो मैं आप लोगों को बता दूँ। देखिए जनरल फिफ्टी परसेंट यानी कि आउट ऑफ हंड्रेड, हंड्रेड में से फिफ्टी मार्क्स आपको चाहिए, ठीक है। OBC fifty percent, S C forty five percent, S T forty percent और ई डब्ल्यू एस फिफ्टी। तो देखिए मैंने भी आप लोगों को बताया था ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी की कैटेगरी सेम ही रहती है, ठीक है। तो इसका जो कट ऑफ है फ्रेंड्स बहुत ही कम जाने वाला है, ठीक है। तो आप सब लोग इतना तो जानते हैं, ठीक है। और जिसके पास भी कोविड सर्टिफिकेट है तो उसका सिलेक्शन तो श्योर है, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। इसलिए कोविड सर्टिफिकेट जिसने भी लगाया है तो ये मान के चलिए वो जो है कुछ स्टूडेंट्स को बहुत पीछे छोड़ देता है। तो अब मान लिया जनरल कैंडिडेट को यहाँ पर 55 मार्क्स चाहिए ओनली, ठीक है, आउट ऑफ हंड्रेड। तो हंड्रेड में से अगर 55 हैं तो जहाँ तक है एक्सपेक्टेड ही बता रहा हूँ आप लोगों का सिलेक्शन जो है कन्फर्म है, ठीक है। और ओबीसी कैंडिडेट को 50 मार्क्स चाहिए, पचासी नंबर चाहिए। तो फ्रेंड्स ये कट ऑफ से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण अपडेट थी जो मैंने आप लोगों को दी। तो फ्रेंड्स जो है मैंने आप लोगों को बताया था प्रीवियस वीडियो में कि जो है आप खुद से रिजल्ट को चेक कीजिए, और रिजल्ट कैसे चेक करना है मैं इस पे वीडियो अपलोड कर दूंगा, आप लोग वहां से चेक कर लेना, उस वीडियो को देख लेना। और कट ऑफ से रिलेटेड भी मैंने आप लोगों को बता दिया है, क्योंकि मेरे पास जब तक मेरा जो मोटिव है चैनल का वो व्यू पाना नहीं है, ठीक है। अगर कोई जानकारी होती है तो वो और थोड़ी सी भी ऑफिशियल होती है, ठीक है, तो मैं वो जानकारी आप लोगों को देने की कोशिश करता हूँ। हालांकि मेरे चैनल पर व्यूज़ कम आते हैं, मुझे इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। और एक बार U P N H M complete होने के बाद जो है मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रिपरेशन कराऊंगा। थोड़ा टाइम ना मिल पाने के कारण आप लोगों की प्रिपरेशन नहीं हो पा रही है, ठीक है। और जो कि बजट आया है आप सभी लोग जानते हैं, एक फरवरी 2023 को यूपी उसमें रेलवे की पचहत्तर हज़ार वैकेंसी अनाउंसमेंट हुई है, ठीक है। तो पचहत्तर हज़ार वैकेंसी में आप लोगों को पता ही होगा, उसमें यूपी में भी सॉरी उसमें जो है रेलवे फार्मासिस्ट की भी वैकेंसी आनी है। तो कम से कम मुझे पूरी उम्मीद है कि उसमें जो है 500 वैकेंसी आनी है। तो आप लोग जो है अच्छे से प्रिपेयर कीजिए रेलवे फार्मासिस्ट का, क्योंकि उसमें एक बटा तीन की नेगेटिव मार्किंग होती है और कट ऑफ बहुत ही स्लो जा लो जाती है। मैंने खुद 2019 का एग्ज़ाम देखा था, एनालिसिस किया था, और जो है इसी वजह से मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, अगर आप लोग पहले से प्रिपेयर करते हैं तो आप लोग बहुत आगे निकल जाएंगे, ठीक है। और क्योंकि एक बटा तीन की निगेटिव मार्किंग है तो हमें उन्हीं क्वेश्चंस को करना होगा जो क्वेश्चन हमें अच्छे तरीके से और बिल्कुल जो है हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होते हैं। तो फ्रेंड इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ आप लोग जो है कट ऑफ जो है प्रिपरेशन अपनी करते रहिए। कट ऑफ का मैंने आप लोगों को बता दिया और आप लोगों के डाउट क्लियर हो गए होंगे। वो सभी कैंडिडेट जो कि इतने मार्क्स लेके आए हैं, ठीक है, तो वो तैयार हो जाइए, जहाँ तक ये आप लोगों का सिलेक्शन होना कंपलसरी है, ठीक है। एक अनुमानित ही बता रहा हूँ मैं, कोई जो है कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ एक्सपेक्ट ही कर सकते हैं। और रिजल्ट के रिलेटेड मैंने अपडेट आपको प्रीवियस वीडियो में दी है कि जो सी एच एस ओ का रिजल्ट आया था ऑब्जेक्शन लिंक के दो महीने बाद आया था, तो क्या UPNHM का रिजल्ट भी मार्च और अप्रैल में आएगा। तो उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोग भी अपनी राय ज़रूर दें कमेंट करके। तो आप लोगों का क्या लगता है इस वीडियो के कमेंट में भी ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, और इस चैनल पर आने के लिए आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching Pharma MCQ hub.